Hey guys, welcome to our channel. If you like the video, so please like and share and don't forget to subscribe to our channel and comment down all of your questions and suggestions. Thank you.
Good morning दोस्तों, स्वागत है आपका Parichay में। दोस्तों, आज है 22 February और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ Britain की History में हुई सबसे बड़ी डकैती के बारे में। क्या आप लोगों को पता है कि आज ही के दिन 22 February 2006 को Britain में उसकी History में हुई सबसे बड़ी डकैती पड़ी थी। इस डकैती में लगभग तिरपन मिलियन पाउंड्स, 53 मिलियन पाउंड्स, जिनको अगर हम आज भारत की करेंसी में कन्वर्ट करें तो लगभग पाँच अरब चालीस करोड़ रुपए बनते हैं। इनमें से लगभग तीन अरब पच्चीस करोड़ रुपए आज तक नहीं मिले हैं। दोस्तों, इस डकैती का नाम है Securitas Depot Robbery. 21 February 2006 को Securitas डेपो के मैनेजर कॉलिन डिक्सन अपनी गाड़ी निसान अल्मेरा से अपने घर वापस जा रहे थे। शाम के लगभग साढ़े छः बजे थे, तभी उन्हें पीछे से एक पुलिस की गाड़ी ने रुकने का इशारा किया। दोस्तों, अगर पुलिस की कोई गाड़ी होती है तो ब्लू लाइट फ्लैश करती है, क्योंकि उस गाड़ी ने भी अपनी ब्लू लाइट फ्लैश कर रखी थी। तो डिक्सन को लगा कि हाँ, शायद पुलिस ने ही मुझे रोका है, हो सकता है मैंने कोई ट्रैफिक वायलेशन किया हो, इसलिए वो रुक गए। उस गाड़ी से निकलकर एक आदमी जिसने कि पुलिस जैसी जैकेट पहनी हुई थी बाहर निकला और उसने डिक्सन को गाड़ी से बाहर आने के लिए बोला। डिक्सन जब गाड़ी से बाहर निकले तो उस आदमी ने उनसे बोला कि आपने ट्रैफिक रूल्स का वायलेशन किया है, और उसने डिक्सन को हथकड़ियाँ पहना दी और उन्हें पुलिस जैसी जो गाड़ी थी उसमें बिठा दिया। वहाँ से वो डिक्सन को उस गाड़ी में बिठाकर आगे एक सुनसान हाईवे पर ले गए और उन्हें गाड़ी से बाहर निकलने के लिए बोला। जब डिक्सन बाहर निकले तो वहाँ एक पहले से ही सफ़ेद वैन खड़ी हुई थी। उन्होंने डिक्सन के हाथ पैर बांधकर उनको उस वैन में डाल दिया और उसके बाद उस वैन से डिक्सन को ले जाकर एक दूर दराज फार्म हाउस पर कैद कर दिया। दोस्तों, जिस समय ये सब कुछ हो रहा था, ठीक उसी समय डिक्सन के घर पर उनकी बीवी और उनका आठ साल का बच्चा दोनों बहुत अकेले थे। उनके घर पर भी एक पुलिस की ऐसी ही गाड़ी आकर रुकी और उसी तरीके से पुलिस के कपड़े पहने हुए एक आदमी उसमें से निकला और उसने बैल बजाकर डिक्सन की बीवी को बुलाया। जब डिक्सन की बीवी बाहर आई तो उस आदमी ने उनसे कहा कि आपके पति का एक ट्रैफिक एक्सीडेंट हो गया है, तो आपको हमारे साथ चलना पड़ेगा। इस तरीके से उनके बीवी और बच्चे को लेकर उस गाड़ी में बिठाकर वो उन्हें वहाँ से ले गए और थोड़ी देर बाद उनको भी उसी फार्म हाउस पे ले जाकर बंधक बना दिया गया जहाँ डिक्सन पहले से मौजूद थे। फिर डिक्सन को वहाँ धमकाया डराया गया और उनको बोला गया कि अगर वो कोऑपरेट नहीं करेंगे तो उसके और उसके परिवार के लिए बहुत बुरा होगा। उसी रात लगभग एक बजे डिक्सन, उनकी बीवी और उनके बच्चे को एक दूसरी सफ़ेद वैन में बिठाकर Tonbridge सिक्योरिटी डेपो में लाया गया। क्योंकि डिक्सन बहुत डरे हुए थे तो उन्होंने अपने साथ एक लुटेरे को अंदर ले जाने का काम किया।
जो लुटेरा डिक्सन के साथ अंदर गया था, उसने अंदर जाकर सभी कर्मचारियों को बंदूक की नोक पर सफ़ेद वैन को अंदर आने के लिए मजबूर कर दिया। इस तरीके से सफ़ेद वैन और सभी लुटेरे अंदर दाखिल हो गए। सभी लुटेरों ने अपने मुंह ढके हुए थे तथा उनके हाथ में असॉल्ट राइफल्स, ए के फोर्टी सेवन और शॉटगन्स मौजूद थीं। उन्होंने सभी चौदह कर्मचारियों और डिक्सन समेत उनकी बीवी को बांधकर लॉकर रूम में बंद कर दिया। लुटेरे जिस वैन को अपने साथ लाए थे वो लगभग साढ़े सात टन कैपेसिटी की वैन थी और उस वैन में लगभग तिरपन फिफ्टी थ्री मिलियन पाउंड्स को भर दिया गया। उसके बावजूद भी वहाँ लगभग 150 मिलियन पाउंड्स थे जो बच गए थे, लेकिन क्योंकि उन्हें ले जाने के लिए उनके पास कोई वाहन नहीं था तो उन्होंने उसको वहीं छोड़ दिया। और इस तरह रात को सवा दो बजे के करीब वो लुटेरे वहाँ से तिरपन मिलियन पाउंड्स लेकर गायब हो गए। रात के सवा तीन बजे किसी तरीके से कर्मचारियों ने अलार्म ट्रिगर बजाया तो पुलिस वहाँ पहुंची और उन्होंने उन सबको आज़ाद किया। दोस्तों, इस घटना में किसी भी कर्मचारी डिक्सन या उनकी बीवी को कोई चोट तो नहीं लगी थी, लेकिन एक मेंटल ट्रॉमा जरूर था। इसके बाद पुलिस ने इस लूट की वारदात की छानबीन शुरू कर दी। अगले दिन यानी 23 February को सिक्योरिटाज और उनके इंश्योरेंस जो पार्टनर्स थे उन्होंने 2 मिलियन की बाउंटी इनाम की घोषणा कर दी किसी भी ऐसे व्यक्ति के लिए जो इन अपराधियों के बारे में कोई भी खबर देने वाला था। दोस्तों, यह इनाम United Kingdom की History में सबसे बड़ा इनाम था। इसके बाद अगले दिन 24 February को Kent पुलिस ने यह बताया कि यह अपराध बहुत ही प्लानिंग के साथ किया गया था और इसमें कम से कम 20 मिलियन पाउंड्स तो चोरी हुए ही थे, या ज़्यादा से ज़्यादा वो रकम 50 मिलियन पाउंड्स तक भी जा सकती थी। उसी दिन शाम को पुलिस ने दो गिरफ्तारियां भी की जो कि साउथ लंदन में की गई थी। उसमें एक 29 वर्षीय महिला और 21 वर्षीय पुरुष थे। दोनों को अलग-अलग दो जगह से चोरी के षड्यंत्र में शामिल होने के संदेह के चलते गिरफ्तार कर लिया गया। एक और 41 वर्षीय महिला को चोरी के माल को रखने के संदेह में गिरफ्तार किया गया। उसी दिन शाम को पुलिस ने चोरी में इस्तेमाल हुए सभी वाहन, वो वाइट वैन जिसमें कि डिक्सन को अगवा किया गया था, डिक्सन की वो निसान अल्मीरा गाड़ी जो कि वो ड्राइव कर रहे थे, और दोनों वो पुलिस कार जिनको कि ऐसे दिखाया गया था कि वो पुलिस की गाड़ियां हैं, वो सभी वाहन जो कि इस चोरी में इस्तेमाल हुए थे वो सभी पुलिस ने ढूंढ लिए थे। शाम को पुलिस ने फॉरेंसिक सबूतों के आधार पर दो जगह छापेमारी कर दी और दो लोगों को गिरफ्तार करने का प्रयास किया। दोस्तों, ये दो लोग थे लिया रुशा और जैटमीर बकपापा। वो दोनों ही घर पर तो नहीं मिले, लेकिन रुशा के घर पर बंदूकों के खाली कारतूस, जो ब्लूप्रिंट्स उन्होंने इस्तेमाल किए थे उस डेपो के, उसके हाथ से बनाए गए नक्शे बरामद हुए। अगले दिन किसी ने खबर दी कि ये दोनों कहीं भाग रहे हैं और पुलिस ने घेराबंदी कर कर ब्लू बीएमडब्ल्यू में भागते हुए पकड़ लिया। 27 February को पुलिस ने दो और लोगों को पकड़ लिया और उसी शाम को पुलिस ने उस सफ़ेद वैन को भी अपने कब्जे में ले लिया जिसमें कि सारी लूट की रकम लेकर लुटेरे गायब हुए थे।
साथ ही उन्होंने उन बक्सों को भी बरामद कर लिया था जिसमें कि लूट की रकम भरी गई थी। दो मार्च को पुलिस ने एक कार यार्ड में छापा मारा और वहां चोरी की रकम में से 7.3 मिलियन डॉलर्स, 7.3 मिलियन डॉलर्स बरामद कर लिए। उस दिन तीन और लोगों को कोर्ट के सामने पेश किया गया, जिसमें पहला था जॉन फाउलर। यह एक कार डीलर था और उसके ऊपर चोरी का पैसा छुपाने, अगवा करने, चोरी का षड्यंत्र करने के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। दूसरा आदमी था स्टुअर्ट रॉयल, उसके ऊपर चोरी का षड्यंत्र करने के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। तीसरा आदमी किम, उसके ऊपर चोरी का सामान रखने के तहत मुकदमा दर्ज किया गया। तीन मार्च को जैटमीर बकपापा और लिया रोशा को भी कोर्ट में पेश किया गया और उनके ऊपर भी डकैती करने के जुर्म में मुकदमा दर्ज किया गया। इस तरीके से कुल चौदह गिरफ्तारियां इस डकैती के संबंध में हुई। पुलिस को डिक्सन पर भी शक था कि कहीं वही तो इनसाइड मैन नहीं है, लेकिन जब जांच की गई तो पता चला कि उनका इस चोरी से कोई लेना देना नहीं था। हाँ, लेकिन एक एमिर हैसेनाज नाम के आदमी का, जो कि इनसाइडर था, जिसने कि वहाँ नौकरी करते हुए उस पूरे डेपो की सिक्योरिटी फुटेजेस और ब्लूप्रिंट्स तैयार किए, वो इसमें शामिल था, जिसको भी गिरफ्तार कर लिया गया था। चोरी के 10 साल बाद यानी कि 2016 तक भी चोरी के 32 मिलियन डॉलर बरामद नहीं हो पाए थे। केन पैटरसन नाम का व्यक्ति, जिसको कि पुलिस समझती है कि वो इस डकैती और अपहरण की घटना का मास्टरमाइंड था, आज तक नहीं मिला है और ऐसा समझा जाता है कि वो वेस्ट इंडीज़ में बहुत सारे पैसे के साथ आराम से रह रहा है। दोस्तों, जो पैसा बरामद नहीं हुआ उसका एक कारण यह भी था कि पुलिस समझती थी कि उसमें से बहुत सारा पैसा Organized Crime की दुनिया में चला गया है और पहले से इस्तेमाल हो चुका है। इससे पहले the Northern Bank robbery, जो Belfast नॉर्दर्न आयरलैंड में हुई थी 2004 में, वो सबसे बड़ी Cash Robbery मानी जाती थी यूके की History में, जिसमें कि साढ़े छब्बीस मिलियन पाउंड चुरा लिए गए थे। लेकिन Tonbridge रेड, जिसको कि हम Securitas Depot Robbery भी बोलते हैं, उसने इस रिकॉर्ड को तोड़ दिया था। हालांकि दुनिया की सबसे बड़ी Cash Robbery तो मार्च 2003 में हुई थी, जहां अप्रॉक्सीमेटली वन बिलियन डॉलर चुरा लिए गए थे Central Bank of Iraq से। उसके ठीक थोड़े दिनों बाद यूनाइटेड स्टेट्स ने 2003 में इराक के ऊपर हमला कर दिया था। तो दोस्तों, यह वीडियो था यूके की History में हुई सबसे बड़ी डकैती के बारे में। उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। मैं कल फिर आप लोगों से एक नया वीडियो, एक नया टॉपिक लेकर मिलता हूं। तब तक के लिए धन्यवाद। Thank you very much.